मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। What's happening on the outside doesn't have the power to affect what's happening on the inside unless we allow it to. नमस्ते, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम medieval history of India से लेक्चर नंबर 13 पे डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें हम एक नए टॉपिक की शुरुआत करने वाले हैं जो कि है द मुगल्स, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक माना जाता है medieval history of India का। द मुगल्स में हम जो फर्स्ट रूलर है Babur, उनके बारे में आज के लेक्चर में डिस्कशन करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। This is my Instagram ID, this is my Facebook page और अपडेट के लिए आप इसे फॉलो कर सकते हो। This is my Telegram channel and this is my YouTube channel. So आइए हम शुरुआत करते हैं Babur की। आपको यहाँ पे जो पिक्चर दिख रही है ये है Babur की। Babur जो कि founder थे इंडिया में mughal empire का। तो mughal empire की जो शुरुआत हुई वो Babur से हुई। तो Babur के बारे में सबसे पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं। Babur जो थे इनका ओरिजिनल जो नाम था वो था ZAHIRUDDIN MUHAMMAD Babur. सो ZAHIRUDDIN MUHAMMAD ये उनका नाम हुआ करता था। और ये जब यहाँ पे रूल करना शुरू करते हैं, जब ये जो भी रूलर बनते हैं उसके बाद इन्होंने जो नाम लिया, नाम को अडॉप्ट किया था वो था Babur. सो इन यहाँ पे जो ईयर दिया है 1526 से 1530, it was the time when he ruled India, है ना। तो ये इंडियन हम medieval history को पढ़ रहे हैं, इसीलिए हम यहाँ पे ये ईयर लेते हैं 1526 से 1530। बट इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि Babur इसके पहले रूलर नहीं थे। Babur जो थे ये 1494 में ही रूलर बन चुके थे। तो ये सब चीज़ें अगर हम देखते हैं तो he was the founder of Mughal rule in India, ये तो आप जानते ही है कैसे क्या, ये हम आगे पढ़ने वाले हैं। उसके साथ साथ ये जो Timur थे और जो Genghis Khan या Genghis Khan थे, जो कि बहुत ही बड़े और स्ट्रॉन्ग रूलर माने जाते हैं, जिन्होंने इंडिया को इन्वेड भी किया था Timur ने, और Genghis Khan जो थे ये भी एक टाइम पे इंडिया में आए थे। सो Timur जो है उन वो उनके father के साइड से ये descendant थे Timur के, और Genghis Khan के थे उनके मदर के साइड से। तो ऐसा माना जाता है कि दो बहुत बड़े जो योद्धा या स्ट्रॉन्ग रूलर्स थे उनका खून एक तरह से Babur के अंदर दौड़ता था, तो Babur भी उतने स्ट्रॉन्ग होंगे ही। बट काफ़ी सारी टैक्टिक्स भी और काफ़ी सारी चीज़ें इनसे सीखे हुए थे इतने बड़े जो स्ट्रॉन्ग रूलर्स थे। सो इन इन 1494 आपको ये बता दूँ, at the age of twelve, twelve जब उनकी एज थी तो Babur became the ruler of Farghana. Farghana के रूलर उनके पिता हुआ करते थे, जो उनके father हुआ करते थे, जिनका नाम था Umar Shaikh Mirza, his father. So he succeeded his father at the age of 12 and he became the ruler of Farghana. Farghana कहाँ पे? तो Uzbekistan में एट प्रेजेंट वो Farghana करके जो जगह है वो आती है। सो, इसमें आपको ये सबसे पहले बता दूं कि Babur के बारे में या फिर Farghana के बारे में आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं। सो, Babur जीतना चाहते थे समरकंद, मेनली समरकंद। तो समरकंद वो इजीली जीत नहीं पा रहे थे क्योंकि समरकंद की जो टैक्टिक्स थी, जो यूज करते थे समरकंद के आर्मी, वो काफ़ी अलग सी टैक्टिक थी और इस टैक्टिक को कहा जाता है तुलगमा, तुलगमा टैक्टिक्स। तो तुलगमा टैक्टिक हम आगे मैं आपको बताने वाला हूँ क्या होती है। तो तुलगमा जो है ये उज़्बेक जो लोग होते हैं, उज़्बेक सोल्जर होते हैं, वो यूज करते थे उज़्बेक्स। सो इससे Babur बाद में ये जब टेक्निक सीखे तो Babur ने काफ़ी सारे जगह पे रूल किया। Babur ने उसके बाद समरकंद पे भी रूल किया, Babur ने उसके बाद काबुल पे भी रूल किया और धीरे धीरे वो इंडिया की तरफ बढ़ते गए।
काबुल, जब वो समरकंद से काबुल की तरफ आते हैं, अपना जो एक्सपांड करते रहते हैं एम्पायर, यानी Farghana, समरकंद, फिर वो आते हैं यहाँ पे जैसे कि देखोगे काबुल। सो काबुल में जब वो आते हैं तो काबुल के वो जब रूलर बनते हैं तो और एक्सटेंड करना चाहते हैं तो काबुल के बाद वो पंजाब आ सकते थे। सो पंजाब में आ, आ, आने वाले थे Babur आगे अपना रूल एक्सटेंड करते हुए। सो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि Daulat Khan Lodi जो थे Governor of Punjab, वो Ibrahim Lodhi से काफ़ी परेशान थे। Ibrahim Lodhi से काफ़ी सारे रूलर्स एक तरह से परेशान थे क्योंकि वो नोबल्स की ज़्यादा सुन नहीं रहे थे। तो नोबल जो हो गए या फिर जो गवर्नर हो गए वो काफ़ी उनसे एक तरह देखेंगे तो they were all were discontented by Ibrahim Lodhi. तो ये चीज़ें हमें पता चलती है। तो यहाँ इन सब ने इन सब ने एक तरह से एक प्लान किया था कि Ibrahim Lodhi को यहाँ से हटा दिया जाए। और इनको जब पता चलता है कि Babur जो ये काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग रूलर है, एक स्ट्रॉन्ग एक, एक ऐसे रूलर है जो इन्हें हरा सकते हैं Ibrahim Lodhi को, they invited Babur to invade India, है ना। तो एक तरह से यही लोग रूल करना चाहते थे, बट ये नहीं जानते थे कि Babur ही यहाँ पे रूल करना स्टार्ट कर देंगे। Just they just wanted Babur to invade India. उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि कहीं आपको किताब में ये भी देखने मिलेगा कि Babur attack in 1525 Babur attack Daulat Khan Lodi, Daulat Khan Lodi के जो पंजाब था उस पर Babur ने अटैक किया। तो ये कैसे हुआ? तो सबसे पहले Daulat Khan Lodi तो इन्हें इन्वाइट करते हैं। ऐसा भी माना जाता है कि राणा संगा जो थे उन्होंने भी इन्हें इन्वाइट किया था Babur को। बट धीरे धीरे अगर देखोगे Daulat Khan Lodi अपनी साइड चेंज कर लेते हैं और अपनी आर्मी को इनके खिलाफ भी जाने की एक तरह से वो एक ऑर्डर देते हैं। तो उस वक्त Babur इन पर अटैक कर देते हैं और वो पंजाब को जीत लेते हैं। हालांकि ये आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपके जो कन्फ्यूजन ना हो इसलिए मैं ये कन्फ्यूजन आपका ऑलरेडी दूर कर रहा हूँ। सो, इन्हें इनवाइट किसने किया था? तो Daulat Khan Lodi ने, जो कि गवर्नर हुआ करते थे पंजाब के। इंडिया दिल्ली सल्तनत के रूलर थे Ibrahim Lodhi थे। तो उन्होंने काफ़ी सारी जगह पे गवर्नर्स रखे थे और गवर्नर थे Daulat Khan Lodi एक तरह से। ये आपको यहाँ तक पता चल चुका है। तो ये एक रीज़न तो माना जाता है और दूसरा रीज़न ये भी माना जाता है कि Babur पंजाब की तरफ क्यों आते हैं। तो Babur ने ये देखा कि जब वो काबुल में रूल कर रहे थे उस वक्त पंजाब की जो इनकम है वो बहुत ज़्यादा थी, है ना। सो जो इनकम आ रही है पंजाब से काबुल के लिए वो बहुत ज़्यादा है और काबुल और उनके जितने भी एरिया, कांधार हो गए, काबुल हो गए, ये सब एरिया से उतनी इतनी इनकम नहीं देखने मिलती थी। तो वो चाहते थे एक तरह से कि पंजाब भी उन्हें मिल जाए। सो ये सब चीज़ें वो यहाँ चाह रहे थे। सो फिर पॉलिटिकल जो सिचुएशन थी इंडिया में ऑलरेडी Ibrahim Lodi की वो ख़राब हो गई थी और उन्हें यहाँ पे बहुत बड़ा चांस भी मिला था कि वो इंडिया को इन्वेड करे। सो इन्वेजन कैसे हुए क्या नहीं, ये सब हम देखेंगे। उसके पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट बैटल्स देख लेते हैं जो Babur ने लड़े हैं। आपको ये बैटल्स को बहुत ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है exam point of view detail में। आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि वो बैटल किसके साथ लड़ा और कौन से ईयर में लड़ा Babur ने। सो आपको मैं सबसे पहले ये बता दूं कि पहला जो बैटल हम देखते हैं वो है battle of panipat. Battle of panipat ये 1526 में Babur ने लड़ा था Ibrahim Lodhi के साथ और इसमें Babur ये यहाँ पे ये जीत गए थे इस बैटल को। तो यहाँ से ही इंडिया पे उनका रूल करना शुरू होता है, ये हमें पता चलता है। सेकंड बैटल जो हमें पता चलता है Babur ने जो लड़ा था, that is battle of Khanwa in the year 1527 between Babur and Rana Sanga. ये राणा संगा के साथ लड़ा गया था बैटल और इसमें भी उन्होंने राणा संगा को हरा दिया था। उसके बाद खानवा करके जो रीजन है जो आगरा के पास है, नियर आगरा, वो रीजन भी Babur को मिल जाता है, है ना। सो यहाँ पे काफ़ी सारे रीजन वो जीतते जा रहे हैं। पानीपत का रीजन जीत यहाँ पे जीत जाते हैं, Ibrahim Lodhi का पूरा दिल्ली सल्तनत यहाँ पे, फिर राणा संगा करके एक जो रूलर थे उनका एरिया वो जीत जाते हैं। तो काफ़ी एक्सपांशन मिलता है दिल्ली सल्तनत वाला एरिया तो उनके पास है, बट दिल्ली सल्तनत वाले एरिया से वो खानवा के रीजन तक पहुँच जाते हैं। नेक्स्ट वो बैटल जो लड़ते हैं that is battle of Chanderi. Battle of Chanderi जो है ये Babur और मेदिनी राय के बीच में लड़ा गया था इन द ईयर 1528। उसके बाद जो एक इंडिपेंडेंट रूलर थे मेदिनी राय, उनका भी जो किंगडम था वो इन्हें मिल गया था Babur को, क्योंकि ही डिफीटेड मेदिनी राय। सो मेदिनी राय को भी हरा गया और चंदेरी वाली जगह भी इन्हें मिल गई। उसके बाद वो जो मोहम्मद लोधी थे, मोहम्मद लोधी का जो एरिया हुआ करता था घाघरा, नियर घाघरा, सो घाघरा करके जो रीजन है, सो अगर आपको स्टेट्स की इन्फॉर्मेशन दे दूँ तो ये जो चंदेरी है ये मध्य प्रदेश के रीजन के तरफ आता है, यानी देख सकते हैं आप दिल्ली सल्तनत से वो आगरा के पास का रीजन, उसके साथ साथ मध्य प्रदेश का रीजन और उसके साथ घाघरा, यानी घाघरा रीजन, घाघरा रिवर के पास का रीजन, यानी बिहार के आसपास का रीजन भी उन्हें मिल गया था। तो काफ़ी एक बड़ा एक्सपांशन था Babur को यहाँ पे, यानी mughal empire जो था ये काफ़ी एक्सपांड कर गया था और जब Babur ने यहाँ पे अटैक किया और Babur ने काफ़ी सारा रीजन यहाँ पे जीत। सो, अब हम स्टडी करते हैं, थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ battle of panipat के लिए बारे में। तो battle of panipat की अगर बात करें तो इसके बारे में डिफरेंट डिफरेंट कुछ दिए हुए हैं, कुछ डेट्स दी हुई है। तो battle of panipat ही मैं क्यों डिस्कस करूँ कि battle of panipat ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से मुगल रूल जो है वो शुरू हुआ था, इसलिए आपको इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। हालांकि एग्जाम के लिए उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होगी, बट आपको पता रहे तो काफ़ी अच्छा है, कभी अगर क्वेश्चन पूछ लिया गया तो। सबसे पहले आपको ये बता दूँ कि इसकी जो डेट है वो 20 या फिर 21 अप्रैल के आसपास हो सकती है 1526, क्योंकि अगर देखा गया तो कुछ कुछ बुक्स में 20 दी हुई और कुछ कुछ में 21 दी हुई है, तो 2021 ये डेट में से कुछ भी हो सकती है। सो, ऐसे कंफ्यूजन पे जो एग्जाम्स है वो यहाँ पे क्वेश्चन नहीं करेगी, बट किया भी तो एनसीईआरटी में जो दी है वो है 20 अप्रैल और काफ़ी सारे बुक्स में 21 अप्रैल भी दिया है, तो ठीक है, ये डेट्स उतनी मैटर नहीं कर रही है, बस हमें इतना बताना कि ईयर ये 1526 था। उसके बाद आपको ये बता दूं कि Ibrahim Lodhi जो थे और बा, Babur जो थे ये पानीपत करके जो जगह है वहाँ पे युद्ध लड़ते हैं, पानीपत करके जो जगह थी। उसके बाद जो आ, ये थे Ibrahim Lodhi, उनके पास ऐसा माना जाता है, अभी एग्जैक्ट तो फिगर्स नहीं पता किसी को, बट ऐसा माना जाता है कि Ibrahim Lodhi की जो फोर्स थी उस फोर्स में लगभग वन लाख या फिर हम हंड्रेड थाउजेंड मेन थे और उसके साथ साथ वन थाउजेंड के आसपास उनके इसमें एलिफेंट्स थे। सो, इतने सारे उनके पास थे, कैवलरीज भी थी, एलिफेंट्स थे, कैवलरीज थी, है ना, यानी हॉर्सेस थे। सो, ये सब भी उनके पास हुआ करता था उनके फोर्स में Ibrahim Lodhi के। अगर Babur की बात करें तो Babur सिर्फ ऐसा कहा जाता है कि ट्वेल्व थाउजेंड की फोर्स लेके ही India में आए थे, ट्वेल्व थाउजेंड फोर्स, है ना। सो उनके पास तो जो थे वो आर्टिलरी ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया था। Babur के पास ट्वेल्व थाउजेंड था जब उन्होंने इंडस रिवर को क्रॉस किया था, ये भी माना जाता है। बट फिर भी Babur ये युद्ध जीते कैसे? सो इसके पीछे कुछ उनकी टेक्निक्स मानी जाती है जो कि टेक्निक बहुत ही अलग थी। हम ये देखेंगे कि ये, ये जो बैटल था ये बहुत कम टाइम के लिए चला। ये बैटल जो चला ये दो से तीन घंटे, टू टू थ्री आवर्स ही चला था और इतने में ही Ibrahim Lodhi हार गए थे। इतने छोटे सेना से इतनी बड़ी सेना हार गई थी। इसके रीजंस क्या थे? तो जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि तुलगमा मेन माना जाता है, तुलगमा उनका जो यहाँ पे टैक्टिक थी वो। तुलगमा की अगर हम बात करते हैं तो तुलगमा क्या है?
सो तुलगमा यानी जो आपकी फोर्स है उसे Babur डिवाइड करते थे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में और उसे जो भी आपके जो सेना होगी उसके आजू बाजू लगा दिया करते थे। इस तरह से फ्लैंक्स बनाते थे और इसे डिवाइड करके यहाँ पे इसे लगा देते थे। इसके साथ साथ सेकंड जो उनके पास टेक्निक थी उसे कहा जाता है अरबा, अरब। तो अरबा क्या है ये देख लेते हैं। इसमें क्या होता था कि कार्ट का यूज़ किया करते थे और जो कार्ट होते थे उसे टाई किया जाता था रोप से और उसके पीछे आर्टिलरी लगाई जाती थी। जो भी वो तोप और ये सब मारने वाले आर्टिलरी उसे रखा करते थे ताकि ये उससे प्रोटेक्टेड रहे, इन पे डायरेक्टली अटैक ना हो सके, फ्रीली ये किसी को भी फायर कर सके। इसे चारों साइड पे होता था और बीच में पूरी सेना होती थी, इसे तोड़ना बहुत मुश्किल होता था और ये सेना किसी की भी सेना को चारों तरफ से इस तरह से घेर लेती थी और उस पर अटैक करके उसे मार सकती थी। सो ये बहुत ही अलग टेक्निक थी जो Babur ने यूज़ की थी, जिसके कारण बहुत सारा कंफ्यूजन था कि क्या हो रहा है, समझ नहीं आ रहा था अपोनेंट्स को। उसके साथ साथ आर्टिलरी का यूज़ करना बहुत बड़ा एक तरह से एक रीज़न माना जाता है कि Babur जीते। सेकेंड है कि वो गन पाउडर को बहुत ज़्यादा यूज़ करते थे, बारूद का बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया, उनके पास गन्स थी, उनके पास तोप थे, हर चीज़ थी। काफ़ी एक आगे टेक्नोलॉजिकली आगे बढ़ी हुई फोर्स थी as compare to Ibrahim Ibrahim Lodi force. इसीलिए battle of panipat पानीपत जो था उसमें Ibrahim Lodhi नहीं जीत पाए। ये सब यहाँ पे हमें रीजन रीजन कुछ रीज़न पता चलते हैं। ओके, सो ये थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है, आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन ना रहे इसलिए मैंने आपको battle of panipat के बारे में कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे दी है। अब हमने जब बैटल्स देख लिए, इंपॉर्टेंट बैटल्स, तो इंपॉर्टेंट बैटल्स के बाद हम जो आगे आने वाले हैं वो है Babur के बारे में और कुछ इन्फॉर्मेशन। जैसे कि आप देख रहे हैं कि Babur ने लड़ाई 1526 में लड़ी, 1527 में लड़ी, Babur 1528 में तक लड़ाई लड़ते हैं, 1529 में भी लड़ते हैं, बट 1530 में Babur की डेथ हो गई। Babur died at Agra in 1530 at the age of 47। He was only 47 years old when he died, है ना। तो काफ़ी यंग एज में उनकी डेथ हो गई थी और उनका जो टूम है वो काबुल में बनाया गया बाद में। काबुल ये आप जानते हो कि प्रेजेंट अफगानिस्तान में आता है, वहाँ पे उनका टूम बना दिया गया, बट उनकी डेथ आगरा में हुई थी। उसके साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि he was the first to use gun powder. Gun powder का यूज जो किया जाता है वॉर में वो सबसे पहली बार तो Babur ने किया था इंडिया में, बट इसका मीनिंग ये नहीं कि उसे इंट्रोड्यूस भी इंडिया में उन्होंने किया था। इंडिया में गन पाउडर ऑलरेडी प्रेजेंट था, बट वॉर में यूज नहीं किया गया था, आर्टिलरी इंडिया में यूज नहीं की गई। ये पूरा जो है वो गन पाउडर हो या आर्टिलरी हो, इंडिया में पहली बार जो यूज किया था वो Babur ने यूज किया गया था, ऐसा कहा जाता है हिस्टोरियंस के थ्रू। सो यूपीएससी इस पे क्वेश्चन भी कर चुकी है, तो वहां पे उन्होंने लिखा था कि he introduced gun powder. No, ही उन्होंने इंट्रोड्यूस नहीं किया था गन पाउडर को इंडिया में, इंडिया में ऑलरेडी था, उन्होंने जस्ट यूज किया था गन पाउडर को first time in war in battles. So ये चीजें आपको याद रखनी, ये अच्छे से याद रखिएगा, इस पे यूपीएससी भी क्वेश्चन कर चुकी है। उसके साथ साथ ही रोट हिज बायोग्राफी, उन्होंने बायोग्राफी लिखा था जिसका नाम है Tuzuke Baburi in Turkish language. Turkish language में वो एक अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखते हैं जिसका नाम है तुजुके बाबरी। और ही यूज तुलगमा एंड अरबा। तुलगमा और अरबा क्या होता है ये दोनों भी चीज़ें मैं बता दिया हूँ। Tulgama is a tactic aimed at dividing the whole army into small units, placing them on the flanks, है ना। फ्लैंक्स में इसे लगा दिया जाएगा, इसे डिवाइड करके। और इसके फ्लैंक्स में भी आपको बता देता हूँ, इसके भी दो पार्ट हुआ करते थे फ्लैंक्स के, एक होता था फ्रंट और एक होता था रियर, यानी फ्रंट और रियर ये दो पार्ट, ये इस तरह से दो दो पार्ट हुआ करते थे आर्मी के। बीच में काफ़ी बड़ी आर्मी होती थी, इन्हें तोड़ना काफ़ी मुश्किल था। और अरबा यानी Cart that were placed in large numbers in row facing the enemy and tied each other with ropes. मैंने आपको बता चुका हूँ कि इस तरह से वो कार्ट्स हुआ करते थे और कार्ट्स को वो बांधा करते थे। सो ये चीज़ें यहाँ तक आपको याद रखनी है। तो इस तरह से Babur का एक तरह से बहुत बड़ा एक ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। उसके बाद मैं आपको ये बता दूँ कि he always prepare to share the hardship with soldier. किस तरह के इंसान थे Babur, तो यहाँ पता चलता है कि वो हमेशा जो जो भी सोल्जर को फेस करते थे तो उसमें वो भी शामिल होते थे। वो ये भी कहते थे कि आप अकेले फेस नहीं कर रहे हो, मैं भी आपके साथ फेस कर रहा हूँ। तो इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल ये है कि एक बार क्या हुआ था कि विंटर बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और Babur ये काबुल से रिटर्न हो रहे थे, है ना, काबुल से Babur रिटर्न हो रहे थे और विंटर इतना ज़्यादा था कि स्नो जो है वो बहुत ज़्यादा डीप फैल चुका था और हॉर्सेस जो है या फिर जो सोल्जर्स है वो इसमें सिंक होते जा रहे थे। अब सिंक होने के बाद स्नो को हटाना था ताकि ये हॉर्सेस जो है वो पास हो पाए। सो विदाउट हेजिटेशन, अब यहाँ पे क्या है कि जो सोल्जर्स था उनका एक तरह से हौसला टूट चुका था कि आगे क्या होगा, तो without hesitation Babur join the back breaking task, है ना। तो ये सब चीज़ें उन्होंने ज्वाइन किया था कि हम मैं भी आपके साथ हूँ, हम सब मिलके इसे क्लियर करेंगे। सो Babur अपने सोल्जर्स के साथ काफ़ी जो हार्डशिप उन्हें फेस करना पड़ रहा है वो भी शेयर करते थे। तो ये बहुत एक अच्छा एग्जाम्पल है कि वो किस तरह से एक सब अच्छा बनाया रखा करते थे। उसके साथ साथ he was fond fond of wine, wine के काफ़ी शौकीन थे और अच्छी कंपनी हमेशा पसंद करते थे। और उसके साथ साथ वो भी बहुत अच्छे कंपेनियन थे और काफ़ी वो आप यानी एंजॉय करने जैसे उनकी कंपनी हुआ करती थी, ये भी चीज़ें पता चलती है। <coughs> कहीं कहीं सॉरी कहीं कहीं ये भी लिखा जाता है कि जब उन्होंने वाइन जो है उसे छोड़ दिया था तो उन्होंने जो ओपियम है उसे, अफीम जिसे कहा जाता है, उसे भी उन्होंने कंज्यूम करना शुरू कर दिया था। बट ही वॉज नॉट हम कहेंगे कि एडिक्टेड टू अफीम, है ना, तो वो एडिक्टेड नहीं थे, उनको एडिक्शन नहीं था इन चीज़ों का, बट ये सब चीज़ें यहाँ पे मानी जाती है। उसके बाद ही वॉज नेचुरलिस्ट, काफ़ी एक नेचुरलिस्ट थे वो, सभी चीज़ें नेचुरल पसंद करते हैं, जैसे कि फ्लोरा हो गया, फौना हो गया, ये पूरा इंडिया का उन्होंने काफ़ी एक डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है, डिस्क्राइब किया हुआ है। और ये भी कहा जाता है कि उन्होंने, ये भी हमें पता है कि उन्होंने काफ़ी सारे गार्डन्स भी बनाए इंडिया में जहाँ पे रनिंग वाटर आपको देखने मिलता है। तो ये काफ़ी एक अच्छा एक नेचुरलिस्ट आपको पता चलते है ये ruler. Babur introduce the new concept of state based, है ना, तो स्टेट कैसा बनेगा, तो based on strength and prestige of crown, crown का स्ट्रेंथ बनाइए, प्रेस्टीज बनाइए, तभी जो आपका स्टेट है वो अच्छा लगेगा। Absence of religious and sectarian bigotry, है ना। सो रिलीजन और ये इतना आपको ज़्यादा कट्टरता नहीं दिखानी है बाइगटरी को हम देखेंगे तो ठीक है, आप रिलीजन फॉलो कर सकते हैं, बट यहाँ पे जैसे रिलीजन में डिफरेंट डिफरेंट सेक्ट्स है, जैसा मुस्लिम, इस मुस्लिम में देखा तो शिया सुन्नी के काफ़ी प्रॉब्लम्स देखे थे Babur ने। सो ये सब सेक्टेरियन बाइगटरी जो है, कट्टरता, ये सब नहीं, रिलीजियस ये सब चीज़ें आएगी, बट पहले स्टेट को हम देखेंगे। उसके साथ साथ he was very careful fostering of culture and fine arts, है ना, तो कल्चर और फाइन आर्ट्स को भी काफ़ी उन्होंने अच्छे से यहाँ पे डेवलप होने का चांस भी दिया। तो इस तरह से Babur हुआ करते थे। अगर आप देखेंगे तो जो टेम्पल्स का जो भी यहाँ पे uh, ये चला है, जो हम डिस्ट्रक्शन चला है वो काफ़ी कम, यानी नहीं के बराबर ही हुआ है, बट ऐसा नहीं कह सकते कि बिल्कुल भी नहीं हुआ, but only few instances can be found found of destruction of temples during Babur. So ये सब चीज़ें हमने यहाँ पे देखी। तो ये थे Babur, जो कि एक बहुत ही अलग से रूलर देखने और बहुत ही स्ट्रॉन्ग रूलर हमें देखने मिलते हैं, जो कि mughal empire के फर्स्ट रूलर बनते हैं। सो, Babur के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन आपके exam point of view more than enough है। मैंने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको Babur के बारे में दे दी है। अगले लेक्चर में जो हम पढ़ेंगे वो Babur के बाद के जो रूलर थे उन्हें पढ़ेंगे, जिनका नाम आएगा हुमायूं। सो, हम हुमायूं को पढ़ेंगे अगले लेक्चर में। तो तब तक के लिए हम आ, हम सब अपना ख्याल रखेंगे अच्छे से। और आपको अगर मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को, ताकि मैं रेगुलरली वीडियोस आपके साथ नए नए टॉपिक्स, नए नए कोर्सेज आपके साथ ला सकूँ। उसके साथ साथ आप और अगर और डिटेल चाहते हैं तो you can follow and like my pages on Facebook Shreyas Badiye and Shreyas Badiye interpretation. अगर आप मुझसे कनेक्टेड रहना चाहते हो तो you can also follow me on Instagram, Shreyas Badiye the peace lover is my Instagram ID, Shreyas Badiye at the Gmail dot com. आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो इसी तरह हम मिलते रहेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और आपका दिन बहुत ही अच्छा और बहुत ही शुभ जाए। So take care and have a great day.